Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम न्यू बॉर्न बेबीज़ के लिए फ़्रॉक बनाने वाले हैं। तो ये हमारे पास हाफ़ मीटर से भी कम कपड़ा है। ये हमने फोर फोल्ड में रखा हुआ है। तो ये देखिए, इसकी लेंथ हमारी चौदह इंच है। तो सबसे पहले हम इसमें से घेरे के लिए कपड़े को कट कर लेंगे। तो घेरे के लिए हमें लेना है साढ़े छः इंच। अब इसे यहाँ से कट कर लेंगे। अब हमें चोली वाला पार्ट कट करना है तो इसके लिए हम फोर फोल्ड में छः इंच की चौड़ाई का कपड़ा लेंगे। इस तरह छः इंच में फोर फोल्ड कर लेंगे इसे और लंबाई इसकी साढ़े छः इंच लेंगे। यहाँ से भी साढ़े छः इंच पर मार्क कर लेंगे और एक सीधी लाइन बना लेंगे। अब हमें गले के लिए मार्किंग करनी है तो गले के लिए हम पौने दो इंच पर मार्किंग करेंगे और दो इंच की हमारी शोल्डर पट्टी लेंगे। और गले की गहराई भी हम पौने दो इंच की लेंगे आगे के लिए। और इस तरह से पौने दो वही पौने दो का बॉक्स बना लेंगे और यहाँ पर गुलाई दे देंगे। बैक के गले के लिए हमें एक इंच पर मार्क करना है और ये हमारे बैक का गला हो गया। अब हमें आर्मोल के लिए चार इंच पर मार्क करना है। अब यहाँ से इसे नाप लेंगे, ये है हमारा पौने चार इंच तो पौने चार इंच ही हम यहाँ से ले लेंगे। अब इस तरह से हमें आर्मोल ड्रॉ कर देना है। अब यहाँ से छः इंच पर मार्क करेंगे और नीचे साढ़े पाँच इंच पर मार्किंग करनी है हमें। आधा इंच कम कर देंगे हम वेस्ट पर। और यहाँ गोलाई दे देंगे आर्मोल की। अब ये सभी मार्किंग हो गई है हमारी, अब इसे कट कर देंगे हम। तो अभी हमें बैक पार्ट के हिसाब से कटिंग करनी है यहाँ। अब गला हम बैक के हिसाब से ही कट करेंगे अभी। अब इसमें से एक पार्ट को हम अलग कर देंगे। अब हमें फ्रंट के गले की शेप भी दे देनी है। तो ये फ्रंट गले की गहराई हो गई हमारी। अब ये दोनों पार्ट हो गए हैं हमारे फ्रंट और बैक के। और ये हमारा घेर हो गया है। ये इतनी छोटी सी फ्रॉक बनकर रेडी होगी हमारी। अब हमें स्लीव्स कट करनी है। तो बचा हुआ कपड़ा है, इसे फोर फोल्ड कर लेंगे हम। अब यहाँ से हमें तीन इंच पर मार्क करना है आस्तीन की लंबाई के लिए। और जो चौड़ाई है इसकी, जितनी भी चौड़ाई है हम इसे पूरी को ले लेंगे और हम इसमें गैदरिंग डाल देंगे। यानी जो स्लीव्स हैं बच्चे की, वो चुनगट वाली बना देंगे हम और डेढ़ इंच पर हम कैप हाइट लेंगे।
और यहाँ स्लीव्स की शेप दे देंगे। साढ़े चार इंच तो हमें इसके रेडी आर्मोल रखने हैं और बाकी जो भी कपड़ा बचेगा हमारा, इस पर हमें स्लीव्स की शेप दे देनी है। इस तरह से। आप चाहें तो सिंपल भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ गैदरिंग वाली स्लीव्स बनाऊँगी तो उनसे बहुत सुंदर लुक आएगा फ्रॉक में। तो अब इसे यहाँ से कट कर लेंगे हम। तो ये हमारी स्लीव्स भी कट हो गई हैं, या सेंटर का निशान लगा देंगे, कट लगा देंगे आप। अब ये देखिए, ये टोटल है हमारा आठ इंच के आसपास तो हमें चार इंच तक गैदरिंग करनी है इसमें। यहाँ से स्ट्रेट कर लेंगे। अब हमें हमारा फ्रंट पार्ट ले लेना है और फ्रंट पार्ट को हमें बीच में से कट कर लेना है, क्योंकि हम यहाँ छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आगे से खुली रखेंगे, हम बटन वाली फ़्रॉक बनाएँगे ये। अब हमें इसकी stitching करनी है तो सबसे पहले हमें चोली के शोल्डर्स को जॉइंट करना है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम शोल्डर्स की सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए शोल्डर्स हमारे जॉइंट हो गए हैं। अब हमें हमारी स्लीव्स रेडी करनी है। तो हमें स्लीव्स के बॉटम को डबल फोल्ड कर लेना है इस तरह से। तो इसी तरह से हमें दोनों स्लीव्स को रेडी करना है। ये देखिए दोनों स्लीव्स हमारी रेडी हो गई हैं। अब हम इन्हें चोली पर अटैच करेंगे। तो चोली का सेंटर ले लेंगे हम, शोल्डर जॉइंट होते हैं जहाँ से, और स्लीव्स का भी सेंटर ले लेंगे। अब हमें स्लीव्स पर छोटी छोटी सी प्लेट्स डाल देनी है चार इंच तक। ये देखिए इस तरह से हमें अभी हमारा बराबर आ गया है आर्मोल और स्लीव्स। अब इसी तरह से हमें दूसरी तरफ भी स्लीव्स पर प्लेट डाल लेनी है। तो ये देखिए इस तरह से हमें प्लेट्स ले लेनी है छोटी छोटी सी। तो ये देखिए कट लगाए थे हमने, वहाँ तक प्लेट्स ले ली हैं। अब नॉर्मल स्लीव को अटैच कर दिया है। तो ये इस तरह से हमारी स्लीव्स की डिज़ाइन आई है। अब इसी तरह से हम दूसरी स्लीव को भी रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी स्लीव्स रेडी हो गई हैं। अब हमें साइड की फ़िटिंग की सिलाई लगानी है। तो यहाँ हम आधे आधे इंच पर सिलाई लगा लेंगे, क्योंकि बच्चों की जो फ्रॉक्स होती हैं वो बिल्कुल फिटिंग में नहीं रहती हैं, वो लूज ही रहती हैं। तो ये देखिए हमने दूसरी तरफ भी इसी तरह से सिलाई लगा ली है। अब हमें घेरे पर प्लेट्स बनानी है। ये देखिए हमने घेरे का कपड़ा ले लिया है। अब पूरे घेरे पर हमें छोटी छोटी सी प्लेट्स बना लेनी है।
अगर आप ज़्यादा घेर ले रहे हैं तो वहाँ पर चौड़ी प्लेट्स भी आ सकती हैं या फिर आप चाहें तो बॉक्स प्लेट्स भी बना सकते हैं। लेकिन हम यहाँ छोटी नाइफ प्लेट्स में बना रहे हैं फ्रॉक को। ये देखिए, पूरे घेरे पर हमने प्लेट्स डाल ली हैं। अब इस घेरे को हमें चोली में अटैच करना है। तो ये देखिए, इस तरह से रखेंगे हम, चोली को उल्टा रखेंगे और घेरे को सीधा रखा है हमने। अब इसके ऊपर हम इस तरह से चोली को रख देंगे और इसे अटैच कर लेंगे। प्लेट्स डालने के बाद एक बार आपको चोली की जो गोलाई है वो और घेरे की गोलाई, ये दोनों को मेज़र कर लेना है कि दोनों बराबर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। अगर कोई भी फ़र्क आ रहा है तो आप प्लेट्स को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा बिल्कुल घेरा और चोली बिल्कुल बराबर है, तो हमें यहाँ कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारी अटैच हो गई है। अब हमें आगे बटन के लिए पट्टी लगानी है। तो ये देखिए यहाँ पर हम इस तरह से पट्टी लगाएंगे, फिर इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो ये हमारी जो काज वाली पट्टी होती है वो पट्टी है ये। अब इसे अंदर की तरफ इस तरह से हमें फोल्ड कर देना है। ये देखिए, और यहाँ ऊपर भी एक सिलाई लगा देंगे हम। अब हमें इस तरह से फोल्ड करना है, इसे डबल फोल्ड कर दिया है इस पट्टी को और एक सिलाई और लगा देंगे इसके ऊपर। अब हम दूसरी तरफ भी पट्टी लगा लेंगे। तो इसके लिए हमें डबल फोल्ड पट्टी लेनी है और इसके ऊपर रख देंगे हम इस तरह से। ये हमारी बटन वाली पट्टी है। एक्स्ट्रा पट्टी को यहाँ से कट कर देंगे। अब इसे अंदर की तरफ पलट देंगे और पट्टी के ऊपर हमें एक सिलाई और लगा देनी है। तो ये हमारी आगे निकल के रहेगी पट्टी इस तरह से। अब हमें इसके घेरे को फोल्ड करना है। तो डबल फोल्ड कर लेंगे हम घेरे को, एक बार फोल्ड करेंगे फिर एक और बार फोल्ड कर लेंगे। तो पूरे घेरे को हमें इसी तरह से रेडी कर लेना है।
तो ये हमारे पूरे घेरे पर सिलाई लग गई है। अब हमें गले पर पट्टी लगानी है। तो इसके लिए हमने और एक पट्टियाँ ले ली हैं और उन्हें जॉइंट कर लिया है। ये देखिए, इस तरह से रख के जोड़ते हैं हम पट्टियों को। ये हमारी और एक पट्टियाँ हैं। अब इनकी जो सिलाई है, इसे बीच में से हम चील लेंगे इस तरह और हमें इसे स्ट्रेट कर लेना है पट्टी को। ये देखिए, इस तरह से एक्स्ट्रा जो कपड़ा था तिकोना वो हमने निकाल दिया। अब इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे हम पट्टी को कॉर्नर पे से और उल्टी तरफ़ से रखेंगे हम इसे, रॉन्ग साइड पे रखेंगे हम पट्टी को। आप चाहें तो राइट साइड पे रख के रॉन्ग साइड पे टर्न कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से अगर हम पट्टी लगाते हैं तो उसकी फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी आती है, देखने में सुंदर लगती है वो। तो ये देखिए, एक्स्ट्रा पट्टी को यहाँ कट कर देंगे थोड़ा सा फोल्ड करने के लिए रख के। अब इस पट्टी को इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ सिलाई लगा देंगे। अब हमें पट्टी को डबल फोल्ड करना है, इस तरह से एक बार फोल्ड करेंगे, फिर एक और बार फोल्ड कर दी, तो डबल फोल्ड हो गई हमारी ये पट्टी। अब इसे इस तरह से सिलाई लगाती जाएँगे बराबर बराबर। जितना मार्जिन हम पट्टी में रख रहे हैं उतनी बराबर आनी चाहिए हमारी ये पट्टी निकल के। पाइपिंग निकालते हैं ना उस तरह से, तो इस तरह से पाइपिंग बनाने पर बहुत सुंदर लुक आता है इसमें फ़्रॉक में। हम टॉप वगैरह बनाते हैं तो उनमें भी ज़्यादातर इसी तरह से पट्टी लगाते हैं, तो फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है इसकी। ये देखिए, डबल फोल्ड करते हुए हमने पूरी पट्टी को लगा लिया है। अब हमें इस पर बटन अटैच करने हैं। आप चाहें तो यहाँ एक और सिलाई लगा सकते हैं, इससे बिल्कुल मार्केट का लुक आएगा। ये देखिए, अब हम इसमें बटन लगा लेंगे यहाँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ ब्लैक कलर के चिट चैट वाले बटन लगा दिए हैं, जिन्हें हम आराम से खोल सकते हैं और आराम से लगा सकते हैं बच्चे की फ़्रॉक में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी फ़्रॉक बनकर तैयार हो गई है। आपको ये फ़्रॉक पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.